सॉथ पूंस के सूपरस्टास कब बॉलूड में डेब्यू करेंगे चाचाब पिछले कई सालों से चलिया आया है। महेश बाबू ने बॉलूड को लेकर इतनी बड़ी बात कह दिए कि शायद हिंदी सिनमा के बड़े बड़े प्रोड्यूसर्स की नीद रुचाए। महेश बाबू ने बॉलूड डेब्यो को लेकर कहा है कि बॉलूड उन्हें अफ़ॉड नहीं कर सकता। आपको बता दे कि फिल्म मेजर का निर्मान महेश बाबू के प्रोडक्शन हाउस के बैने तले ही हुआ है। अदीवी स्टाडर ये फिल्म मुंबई आतंकी हमले में शहीद हुए मेजर संदीप उन्हें कृष्णन की नीजे जिन्दगी और उनके फोजी बनने की जस्बे की दर्शाए गई है। बॉलू डेब्यू पर बात करती हुए महेश बाबू ने कहा कि मुझे धेर सारे हिंदी फिल्म्स के ओफर मिले हैं। लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो मुझे ओफ़ोड कर पाएंगे। मैं उस इंडस्ट्री में काम करके अपना समय बरबाद नहीं करना चाथा। जो मुझे ओफ़ोड नहीं कर सकती है। मुझे यहां यानि के साउट में बहुत सम्मान और स्टाजन मिला है। इसलिए मैं कभी भी अपनी इंडस्ट्री को छोड़कर दूसरी इंडस्ट्री में चाने के बारे में नहीं सोच था। मैंने हमेशा सिर्मे करने और बड़ा बनने के बारे में सोचा है। मेरा सबना अक्ट सच हो रहा है। और मैं इससे जादा खुश नहीं हो सकता महीश बावो के साथ काम करने की हर प्रोड्यूसर्स के प्षा होती है वज़ा है उनका चार्मिंग स्टाइल जो उनके फैंस को खूँ पसंद आता है ऐसे में कई बार ये ख़बरे आई हैं कि बॉलिवूड प्रोड्यूसर्स भी बहेश बावो के साथ काम करना शौते हैं लेकिन कभी इस लेकर बॉलिवूड जिया फिर महीश बावो की तरफ से कोई आधिकारिक पुश्टी नहीं की गई है अब महीश बावो के हाले अबयान से तो ये स्कुष्ट हो चुका है कि उनका फिलाल बॉलिव डेबियू का कोई विचार नहीं है